तो दोस्तो हम आपको बताने वाले हैं आज यहां पे खम्मन धोकले कैसे बनाते हैं बहुत ही शौप्ट बहुत ही स्टाइलिस और बहुत ही ज्यादा टेस्टी इसके लिए सिर्फ और सिर्फ आपको यह वीडियो पूरा देखना है तो आप सीख जाएंगे बहतरीन यहां पे स्टाइलिस यह डिस तो दोस्तो हम बनाने जा रहें यहां पे खम्मन धोकले तो उसके लिए हमने एक कटोरी बेशन लिया है और यह हमारे पास नीबू का सत्थ है करीब एक से डेड़ चुटकी तो हम इसके लिए अब गोल बनाने जा रहे हैं तो हमने एक यहां पे पतिला लिया है और इस बेशन को जो है इसके अंदर हम डाल देते हैं और अब हमें जो ये नीबू का सत है इसके अंदर पानी मिलाना है और इसको आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी मिला लिया है हमने और इसको करीब एक मिनिट के लिए आप छोड़ दे तो ये पूरा पूरा जो जाएगा पिगल जाएगा और अब इस एक कटोरी बेशन में हम पानी मिलाते हैं घोल तयार करने के लिए आप देख सकते हैं पहले हम गोल तयार कर लेते हैं उसके बाद आपको बताएंगे कि कितना पानी हमने इसके अंदर एड़ किया है और गोल कैसा बना है वो भी आपको बता देंगे आपको जो है थोड़ा थोड़ा करके ही पानी मिलाना इसके अंदर अगर एक साथ ही आप ज्यादा पानी मिला देंगे तो जो आपका गोले बहुत ज्यादा पतला हो सकता है यहां पे तो इसके अंदर अब थोड़ा सा और पानी मिलाते हैं आप देख सकते हैं कि हमारा गोल जो है कुछ इस परकार का नजर आ रहा अभी तो पानी मिलाके आपको इसको जो है और थोड़ा सा पतला करना है इसको अच्छी तरीके से आपको फैंट लेना है बहुत ही अच्छी तरीके से आपको चलाना है इसको दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा गोल जो है लगवग तियार हो चुका है और एक भी गाठ यहां पे इसमें नहीं है और कोई भी सलवते यहां पे नहीं बची है तो अब हम जो यह नीवू का सत्थ हमारा मेल्ट हो चुका है इसको हम इसके अंदर मिला लेते हैं और यह एक सीक्रेट है यहां पे नीम्बू का सत्थ जिस्से आपके जो यहां पे ठोकले हैं वो बहुत ज्यादा यहां पे टेश्टी बनेंगे और यह फूलेंगे भी बहुत अच्छी तरीके से तो आप अगर निम्बू का सब्ध खाना पसंद नहीं करते या आपके पास अवेलेबल नहीं हो तो आप एक निम्बू भी इसके अंदर निचोड़ सकते हैं और इसके अंदर हमने जो है करीब आदा ग्लास छोटी वाली जो ग्लास होती उसका आदा ग्लास हमने पानी यूज किया था दोस्तो गोल तयार होने के बाद आपको जो है इसको ठके है आपको आदे गंटे के लिए है वो रेष्ट करने के लिए छोड़ देना है ऐसा ही फिर आदे गंटे बाद हम इसको वापस से चेक करेंगे तो दोस्तो आप देख सकते हैं करीब आदा गंटा यहां पे हो चुका है और यहां पे हमारा जो यह गोल है थोड़ा सा हमें गाडा नजर आ रहा है इसलिए थोड़ा सा पानी हम इसके अंदर और एड़ कर देते हैं अगर आपको भी लगे आपका जो गोल गाडा है तो आपको कोई जरूरत नहीं है पानी एड़ करके फिर से हम इसको थोड़ा सा पतला कर देते हैं आप देख सकते हैं ये अब कुछ इस परकार का नजर आ रहा है और अब इसके अंदर और भी कई चीजे हैं मिलाने की तो हम उनको मिला लेते हैं तो दोस्तों इसके अंदर हमारे पास आप देख सकते हैं अद्रक लेशन का पेश्ट मौजूद है वो आपको डालना है 5-6 कलिया लेशन की एक टुपड़ा अद्रक का हमने यहां पे कूट के पेश्ट बनाया है यह हमने डाल दिया इसके अलावा हमारे पास यहां पे मौजूद है हरी मिर्च बारी कटी हुई एक इसको भी हमें इसके अंदर मिक्स कर देना है तो आप देख सकते हैं हमने यहां पे डाल दिया है और इसको अची तरीके से आपको लिला देना है और अब बारी आती है नमक डालने की तो सादन नमक हम डाल देते हैं यहां पे करीब एक चम्मच यह आपके स्वात के अनुसार आप इसको जो है डाल सकते हैं नमक मिलाने के बाद दोस्तो बारी आती है यहां पे चीनी मिलाने की तो हमारे पास लापस दो चम्मच चीनी है दो छोटे चम्मच जो आते हैं वो चीनी अमने ले ली है और ये चीनी आपको इसके अंदर मिला देनी है और इसको भी जो है mix कर देना है तो दोस्तों अब हम इसके अंदर vegetable oil डालते हैं आप देख सकते करीब एक चमच vegetable oil आपको इसके अंदर मिला देना है इसको जो है अच्छी तरीके से वापस mix कर देना है इसके अंदर और अब हम इसके अंदर मिला देते हैं healthy powder थोड़ा सा करीब एक चुटकी थोड़ा सा color इसका अच्छा हो ना इसके लिए तो दोस्तो हमें डालना यहां पर बेकिंग सोडा इस घूल के अंदर तो अधा चमच बेकिंग लिया है और मिला के अनदर सबसे ए यह सबसे अंड में आपको डालना है और इसको जहें आपको अच्छी तरीके से मिला लेना है एक ही डärक्शन वर फोड़ा ड आप देख सकते हैं फूल चुका है यह कुछ इस परकार से घोल बनाने के बाद हमने यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ओवन है वो चड़ा दिया गेस पर इसके अंदर पानी भी डाल दिया है और यह जो हमारा यहाँ पर इस परकार से ब्रुस की मदद से और इस ओवन के अंदर आपको करीब दो गलास के करीब पानी डाल देना है और इसको गरम होने के लिए आप देख सकते हैं हम ने इसको चारो तरब जो है इसको फैला दिया है और यह अब इस ओवन के अंदर रखने के लिए पूरी तरीके से रेडी है तो दोस्तो हमने इसको यहां पर ओवन में रख दिया है और अब आपको करी 15 से 20 मिनट तक इसको पकाना है फुल आच के उपर ढकन देके लेकिन उससे पहले यहां पर हम जो लाल मिर्च पाउडर आता है उसकी गार्णिश कर देते हैं आप देख सकते हैं कुछ इस परकार से पूरे के पूरे इस स्टैंड पे जो है गार्णिश कर देते हैं और इसको डखन दे के 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं करीब 15 से 20 मिनट हो चुके हैं तो हम चैक कर लेते हैं चाकू की मदद से कि हमारे जो खंबन ढोकले हैं वो तयार हुए है या नहीं वाव आप देख सकते हैं कितने सांदार ये लग रहे हैं लेकिन आपको इनको चैक करना है तो चाकू डालके चैक करना है अगर चाकू पे कोई चीज आपके ना चिपके तो समझ सकते हैं कि ये रेडी है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चाकू पे थोड़ा इनका भाग चिपक रहा है तो पांच मिनट इनको जो है और लगेंगे इसी तरह आप इनको बीच में चेक कर सकते हैं तो दोस्तो अब जो हमें लगता है कि हमारे यहाँ पे खम्मन जो धोकले हैं वो रेडी हैं तो अब हम ढकन हटा के एक बार फिर चेक कर लेते हैं आप देख सकते हैं विल्गुल भी यहां पर चिपक नहीं रहें इसका मतलब है कि यह बिल्कुल रेडी हैं तो हम इनको निकाल लेते हैं और काट के सरू करते हैं तो दोस्त इसको स्टेंड को हमने हटा लिया है और अब जो है हम इसको थोड़ा से ठंडा होने के लिए करीब पांच मिनिट के लिए छोड़ देते हैं और बाकी इसके उपर जो हम गार्मिशिंग करेंगे उसके लिए हम तैयारी शुरू करते हैं यहां पर फ्र्याइब पेया नहीं नोंने चड़ा लिया इसके अंदर आफ़ उई डालना इं ऐक चम्च हमें ओवेल यहां पर दाल देना है तो दोस्तों आयल हमारा घरम हो चुग इसकें सब्सक्राइब तड़का लगा दिया है और जीरे का भी साथ में तड़का लगा देना है करीब आदा चम्मच छोटे वाला अदा चम्मच होता है वो डालना है तो हमने यहां पर तड़का लगा दिया है, गेस को आपको धीमे कर देना है, और इसके अंदर आप डाल देनी है, मिर्ची, हरी मिर्ची है बारी कट, जो लंबी कटी होई, इसको हमें इसके अंदर मिक्स कर देना है, तो हमने यहां पर तीन चार मिर्ची जो लंबी कटी होई करीब एक मिनट तक आपको पकाना है उस प्रकार से तो दोस्तों ये एक मिनट पकने के बाद आपको इसके आड़ करना है तो आपको पानी मिला देते हैं और ये पानी आपको मिला देना करीब एक से टेड़ ग्लास यह ग्लास का साइज आप देख सकते हैं हमारा तो आप भी जो है कुछ इस प्रकार से वाटर एड़ कर सकते हैं और आपको अपने ग्यास को वापस से मीडियम या फुल कर देना है और इस मिक्शिर के अंदर आप भी यहां पे नीबू नी चोड़ और इसको जो है अच्छी तरीके से सभी चीजों को खिला देना है और इस मिक्शिर के अंदर आपको चीनी एड़ करनी है तो करीब तीन चम्मच हम चीनी एड़ कर देते हैं इसी के अंदर और अगर आपको मीठा ज्यादा पसंद है तो आप और भी चीनी एड़ कर सकते हैं और दोस्तो अब आपको जो है इस सारे mixture को करीब दो उबाल आने तक आपको उबालना है तो दोस्तो जब तक इस mixture में उबाल आता है तब तक जो हमारे याँबे ढोकले हैं तो आप देख सकते हैं किनारे छोड़ चुके हैं अपने आप ही यानि ठंडे होने के बाद कुछ देर के लिए तो ये किनारे अपने आप ही छोड़ने लग जाएंगे तो इस जो सारे मिक्स्चर को है आपको एक ठाली के अंदर डाल देना है आप देख सकते हैं कि यह हमारा मिक्सर जो इस ठाली के अंदर आ चुका है तो हम इसको वापस जो है सीधा कर लेते हैं और अब इसको जो है काट लेते हैं उल्टे चाकू का आप यूज करें ताकि जो कटिंग है वो बैतरीन होगी अच्छी होगी तो दोस्तो सारी कटिंग हो चुकी है और इधर हमारे इस मिक्सचर में जो है दो उबाल आ चुके हैं तो अब हमें थोड़ा थोड़ा करके यह जो सारा वाटर मिक्सचर का है वो इसके अंदर एड करना है तो हम एड कर देते हैं कुछ इस परकार से आप देख सकते हैं कि काफी शांदार यहाँ पे हम गारनिश कर रहे हैं इससे जो आपके ढूकले हैं वो और भी ज्यादा टेस्टी और थोड़ा स्वीटनेस के साथ आपके सामने पेश होने वाले हैं कुछ ही देर में जो यह है पूरा का पूरा वाटर अबजर्व कर लेगा आपको पता भी नहीं चलेगा कि हमने जो है इतना यह मिक्स्चर एड किया था काफी शांदार और थोड़ा यह फुलाव भी यहाँ पे कर लेगा और अब हम इसके उपर जो हरे तनिय की गारनिश भ और हमारे जो खमन ढोकले हैं वो काफी ज़्यादा जूसी और शांदार बने हैं तो हम इनको जो है अब सर्व कर देते हैं तो कैसा लगा कमाल का यह वीडियो वीडियो अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके उस बैल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको जो है लेटेस्ट वीडियो की नोटिपिकिशन मिलते रहेंगे हम मिलते हैं एग ए ए ए ए